क्यों आता है भूकंप? पृथ्वी लगातार घूमती रहती हैं। जहां ये प्लेट्स ज्यादा टकराती हैं, वह जोन फॉल्ट लाइन कहलाता है। बार बार टकराने से प्लेट्स के कोने मुड़ते हैं। जब ज्यादा दबाव बनता है तो प्लेट्स टूटने लगती हैं। नीचे की ऊर्जा बाहर आने का रास्ता खोजती हैं और डिस्टर्बेंस के बाद भूकंप आता है। जाने क्या है भूकंप के केंद्र और तीव्रता का मतलब। भूकंप का केंद्र उस स्थान को कहते हैं जिसके ठीक नीचे प्लेटों में हलचल से भूगर्भीय ऊर्जा निकलती है। इस स्थान पर भूकंप का कंपन ज्यादा होता है। कंपन की आवृत्ति ज्यों-ज्यों दूर होती जाती है, सबका प्रभाव कम होता जाता है। फिर भी यदि रिक्टर स्केल पर सात या इससे अधिक की तीव्रता वाला भूकंप है तो आसपास के 40 किलोमीटर के दायरे में झटका तेज होता है। लेकिन यह इस बात पर भी निर्भर करता है कि भूकंपीय आवृत्ति ऊपर की तरफ है या दायरे में। यदि कंपन की आवृत्ति ऊपर को है तो कम क्षेत्र प्रभावित होगा। कैसे मापा जाता है भूकंप की तीव्रता और क्या है मापने का पैमाना? भूकंप की जांच रिक्टर स्केल से होती है। इसे रिक्टर मैग्नीट्यूड टेस्ट स्केल कहा जाता है। इसे वैज्ञानिक रूप से समझने के लिए हमें पृथ्वी की संरचना को समझना होगा। दरअसल ये पृथ्वी टैक्टोनिक प्लेटों पर स्थित है। इसके नीचे तरल पदार्थ लावा है। ये प्लेट्स जो लगातार तैरती रहती हैं और कई बार आपस में टकरा जाती हैं। बार बार टकराने से कई बार प्लेट्स वे कोने मुड़ जाते हैं और ज्यादा दबाव पड़ने पर ये प्लेटों टूटने लगती हैं। ऐसे में नीचे से निकली ऊर्जा बाहर की ओर निकलने का रास्ता खोजती है और इस डिस्टर्बेंस के बाद भूकंप आता है। रिक्टर स्केल पर भूकंप को एक से नौ तक के आधार पर मापा जाता है। भूकंप को इसके केंद्र यानी एपिसेंटर से मापा जाता है। भूकंप के दौरान धरती के भीतर से जो ऊर्जा निकलती है, उसकी तीव्रता को इससे मापा जाता है। इसी तीव्रता से भूकंप के झटके की भयावहता का अंदाजा होता है। जाने क्या है भूकंप के केंद्र और तीव्रता का मतलब। भूकंप का केंद्र उस स्थान को कहते हैं जिसके ठीक नीचे प्लेटों में हलचल से भूगर्भीय ऊर्जा निकलती है। इस स्थान पर भूकंप का कंपन ज्यादा होता है। कंपन की आवृत्ति ज्यों-ज्यों दूर होती जाती है, सबका प्रभाव कम होता जाता है। फिर भी यदि रिक्टर स्केल पर सात या इससे अधिक की तीव्रता वाला भूकंप है तो आसपास के 40 किलोमीटर के दायरे में झटका तेज होता है।
लेकिन यह इस बात पर भी निर्भर करता है कि भूकंपीय आवृत्ति ऊपर की तरफ है या दायरे में। यदि कंपन की आवृत्ति ऊपर को है तो कम क्षेत्र प्रभावित होगा। कैसे मापा जाता है भूकंप की तीव्रता और क्या है मापने का पैमाना? भूकंप की जांच रिक्टर स्केल से होती है। इसे रिक्टर मैग्नीट्यूड टेस्ट स्केल कहा जाता है। रिक्टर स्केल पर भूकंप को एक से नौ तक के आधार पर मापा जाता है। भूकंप को इसके केंद्र यानी एपिसेंटर से मापा जाता है। भूकंप के दौरान धरती के भीतर से जो ऊर्जा निकलती है, उसकी तीव्रता को इससे मापा जाता है। इसी तीव्रता से भूकंप के झटके की भयावहता का अंदाजा होता है। जाने क्या है भूकंप के केंद्र और तीव्रता का मतलब। भूकंप का केंद्र उस स्थान को कहते हैं जिसके ठीक नीचे प्लेटों में हलचल से भूगर्भीय ऊर्जा निकलती है। इस स्थान पर भूकंप का कंपन ज्यादा होता है। कंपन की आवृत्ति ज्यों-ज्यों दूर होती जाती है, सबका प्रभाव कम होता जाता है। फिर भी यदि रिक्टर स्केल पर सात या इससे अधिक की तीव्रता वाला भूकंप है तो आसपास के 40 किलोमीटर के दायरे में झटका तेज होता है। लेकिन यह इस बात पर भी निर्भर करता है कि भूकंपीय आवृत्ति ऊपर की तरफ है या दायरे में। यदि कंपन की आवृत्ति ऊपर को है तो कम क्षेत्र प्रभावित होगा। कैसे मापा जाता है भूकंप की तीव्रता और क्या है मापने का पैमाना? भूकंप की जांच रिक्टर स्केल से होती है। इसे रिक्टर मैग्नीट्यूड टेस्ट स्केल कहा जाता है। पृथ्वी के पटल को प्लेटों का बना हुआ माना गया है। ये प्लेटें सरकती रहती हैं और कभी-कभी दूसरी प्लेटों से टकरा भी जाती हैं। अतः इन प्लेटों के टकराने से भी भूकंप आते हैं। ज्वालामुखी भूकंप। जब किसी स्थान पर ज्वालामुखी उत्पन्न होता है तो कई घटनाएं होते हैं जिसमें मैग्मा तेजी से बाहर निकलता है, साथ में गैस और धूल भी निकलता है, जिसके कारण भूकंप भी उत्पन्न होता है। अविवर्तनिक कारण। भूकंप की उत्पत्ति के अविवर्तनिक नॉन टेक्टोनिक कारण भी होते हैं। जब ज्वालामुखी से उद्गार निकलते हैं तब भी पृथ्वी की सतह पर कंपन होते हैं। इसके अतिरिक्त चट्टानों के खिसकते बम फटने अथवा भारी वाहनों और रेलगाड़ियों की तीव्र गति से भी कंपन पैदा होता है। किंतु इस प्रकार का भूकंप बहुत हल्का होता है। तेज से तेज ज्वालामुखी भूकंप एक मध्यम विवर्तनिक भूकंप से हल्का होता है।
समस्थिति का समायोजन। अपरदन के विविध साधन महाद्वीपों के पदार्थों को काट टक्कर अधिकांशत सागरों में निक्षेपित करते रहते हैं। इससे सागर की तली का भार अधिक हो जाता है। उन स्थानों की शैली नीचे सती हैं। भूसंतुलन स्थापित करने के लिए पर्वतीय क्षेत्रों में उत्थान की क्रिया होती है। इससे शैलों में विक्षोभ उत्पन्न होता है, जिससे भूकंप आते हैं। हिंदुकुश 1948, कांगड़ा 1905, चीन के कासू प्रदेश 1920, 1927, असमी अठारह सौ सत्तानवे में इसी प्रकार के भूकंप उत्पन्न हुए थे। प्रत्यक्ष पुनः चलन सिद्धांत। भूगर्भिक शैलें रबड़ की भांति लचीली होती हैं। तनाव होने पर वे एक सीमा तक खींचती हैं तथा अधिक तनाव होने पर वे टूट जाती हैं। टूटे हुए भूखंड पुनः खींचकर अपना स्थान ग्रहण करते हैं। इससे भूकंप उत्पन्न होते हैं। टूटे हुए भूखंड पुनः खींचकर अपना स्थान ग्रहण करते हैं। इससे भूकंप उत्पन्न होते हैं। बिहार 1944, असम 1950, उत्तर प्रदेश 1956 के भूकंप इसी कारण उत्पन्न माने गए थे। मानव जनित कारक। कभी कभी प्रकृति के साथ इंसानों का छेड़छाड़ आर्टिफिशियल जलजले का कारण बनता है। परमाणु टेस्ट की वजह से शॉकवेव पैदा होती है, जिसके रिजल्ट से एक आर्टिफिशियल भूकंप पैदा होता है। इस तरह का मानव निर्मित कंपन छोटे मोटे ज्वालामुखी के बराबर होती है। कई बार तो ऐसा होता है कि लड़ाई के लिए बनाए जा रहे सामान में भी विस्फोट के कारण छोटा कंपन पैदा हो जाता है। जो पहाड़ी इलाके होते हैं वहां रोड बनाने के लिए विस्फोट करके चट्टानों को तोड़ा जाता है। खनिज पदार्थ निकालने के लिए भी और साथ ही तालाब बौद्ध निर्माण के लिए विस्फोट करके चट्टानों को तोड़कर गड्ढा बनाया जाता है। इन सभी वजहों से छोटे मोटे जलजला पैदा होते हैं। जब ज्वालामुखी विस्फोट होती है जिसके कारण कंपना उत्पन्न होती है जो भूकंप को जन्म देती है। वलन या भ्रंश जैसी टेक्टोनिक क्रियाओं से भी भूकंप उत्पन्न होती है। जब पृथ्वी की प्लेटों में असंतुलन उत्पन्न होती है तो भूकंप का जन्म होता है। हिमखंड या शिलाओं के खिसकने तथा गुफाओं की छतों के धंस जाने या खानों की छतों के धात जाने या थानों की छतों के गिर जाने से भी भूकंप आता है। बृहदाकार जलाशयों के जल भर से सतह पर असंतुलित दबाव पड़ता है जिसके कारण भूकंप उत्पन्न हो सकती।
भूकंप की उत्पत्ति के कारणों के अनुसार चार तरीके के भूकंप विशेषता प्रभावित करते हैं। एक विवर्तनिक भूकंप। इन्हें संरचनात्मक भूकंप या भस्मूलक भूकंप भी कहते हैं। ये अधिकतर विवर्तनिक हलचलों के कारण भूखंड में रेशन क्रिया से उत्पन्न होते हैं। पीरू में क्वीचेज 1946, जापान में नियोदानी क्षेत्र एवं संगामी खाड़ी क्षेत्र 1923, संयुक्त राज्य में कैलिफोर्निया 1986 में इसी प्रकार के भूकंप आए थे। दो ज्वालामुखी भूकंप। पृथ्वी पर ज्वालामुखी एवं भूकंप पेटियों में परस्पर गहरा संबंध पाया जाता है। अधिकांश ज्वालामुखियों के उद्गार से भूकंप आते हैं। एंडीज में गायातिरी उन्नीस सौ उनसठ, इंडोनेशिया में क्राकातोआ, कैलिफोर्निया के लासन पीक 1914 के भूकंप ज्वालामुखी उद्गार के ही परिणाम थे। तीन समस्थितिक भूकंप। उच्च पर्वतीय क्षेत्रों एवं निम्न डेल्टाई भागों में इस प्रकार के भूकंप आते हैं। चार वितलीय भूकंप। ये भूकंप भूगर्भ में 300 किलोमीटर से 720 किलोमीटर की गहराई पर उत्पन्न होते हैं। इनके विषय में बहुत कम जान प्राप्त है। स्पेन के सियरा नेवादा उन्नीस सौ चौवन क्षेत्र में भूकंप का उद्गम भूपटल से 630 किलोमीटर गहराई पर था। क्यों टूट जाती हैं चट्टानें? धरती के नीचे मौजूद चट्टानें दबाव की स्थिति में होती हैं और जब दबाव एक लिमिट से ज़्यादा हो जाता है तो चट्टानें अचानक से टूट जाती हैं। इसके चलते सालों से मौजूद ऊर्जा अवमुक्त हो जाती है। चट्टानें किसी कमजोर सतह के समांतर टूट जाती हैं और इन चट्टानों को फॉल्ट भी कहा जाता है। हमारी धरती कुल सात भूखंडों से मिलकर बनी है। इन भूखंडों के नाम अफ्रीकी भूखंड, अंटार्कटिक भूखंड, यूरेशियाई भूखंड, भारतीय ऑस्ट्रेलियाई भूखंड, उत्तर अमेरिकी भूखंड, प्रशांत महासागरीय भूखंड, दक्षिण अमेरिकी भूखंड है। ये चट्टानें आमतौर पर स्थिर और ना टूटने वाली लगती है, लेकिन ऐसा है नहीं। पृथ्वी की सतह ना तो स्थिर है और न ही अखंड। धरती की सतह महाद्वीप के साइज के विशाल प्लेटों से मिलकर बना है। इन चट्टानों को धरती की सतह पर ठोस परत के रूप में समझा जा सकता है और इनका विस्तार महाद्वीपों के साथ साथ समुद्र तक होता है। महाद्वीप के नीचे मौजूद चट्टानें हल्की होती हैं और समुद्री भूखंड भारी चट्टानों से मिलकर बना होता है।
कैसे फैलता है झटके का असर? जो स्थान भूकंप के केंद्र के सबसे नजदीक होता है, वहाँ ये झटकों की तीव्रता या उससे होने वाला नुकसान ज्यादा होता है। एपिक सेंटर से जो जो स्थान दूर होते हैं, उसके हिसाब से प्रभाव कम होता चला जाता है। जब आम तौर पर पूछा जाता है कि भूकंप कहाँ आया तो उसके जवाब में एपिसेंटर के बारे में बताया जाता है या उससे जुड़ी जानकारियां दी जाती हैं। भूकंप आने पर सबसे महत्वपूर्ण और जरूरी बात जो अवश्य जानी चाहिए यह है कि भूकंप आने पर कैसे बचाएं जान। भूकंप की भविष्यवाणी नहीं की जा सकती है, लेकिन नए घरों को भूकंप को ध्यान में रखते हुए निर्माण करें। मकान बनाने से पहले जमीन की जांच कर लें, क्या वह भूकंप को ध्यान में रखते हुए मकान बना सकते हैं या नहीं। वहीं अगर अचानक से भूकंप आ जाए तो सब पहले खुले मैदान में जाए। घर में ही फंस गए हों तो टेबल या बेड के अंदर छिप जाएं। छत पर भी जा सकते हैं या घर के किसी कोने में खड़े हो जाएं। लेकिन खतरों से खाली विकल्प है घर से बाहर निकल जाएं। इस मामले में पर्यावरणविद श्रवण कुमार की माने तो वैसे तो भूकंप आने की कई वजह हो सकती है, लेकिन आज के समय में भूकंप आने का बड़ा कारण इंसानी करतूत है। पहाड़ों को काटा जा रहा है, धरती की गहराई से खुदाई करके तेल निकाला जाता है, पेड़ों की संख्या कम होती जा रही है और उनकी जगह ऊंची इमारतें तैयार हो रही है। इन सब से प्रकृति का संतुलन बिगड़ता है जो समय समय पर भूकंप की वजह बनता है।